नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Ka Agenda और आपके साथ मैं हूं आशीष तिवारी। लोकसभा चुनाव 2024 के रण में चार चरण की वोटिंग कंप्लीट हो चुकी है। पांचवें चरण के लिए चुनाव प्रचार अभियान तेजी से बढ़ रहा है और इसी दौरान हिंदू मुस्लिम दोनों ही दलों की ओर से, या यूं कहें पक्ष और विपक्ष की ओर से, हर नेता की ओर से कहा जा रहा है कि हमने चुनाव को हिंदू मुस्लिम का रूप नहीं दिया है, लेकिन पक्ष की बात हो या फिर विपक्ष की बात हो, दोनों ही इस ध्रुवीकरण की राजनीति से बचते हुए नजर अपने आप को साबित कर रहे हैं, लेकिन साध भी रहे हैं, निशाना साध रहे हैं। पीएम मोदी ने बयान दिया है, महाराष्ट्र की सभा में कहा है कि 15% बजट को बांटना चाहते हैं। इन्हीं पर चर्चा करेंगे और चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कांग्रेस से प्रवक्ता भीमराज जी जाखड़, आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो वहीं बीजेपी प्रवक्ता अटल खंडेलवाल जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। भीमराज जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महाराष्ट्र में जनसभा की और जनसभा में कहा कि 15% बजट बांटना चाहते हैं, अल्पसंख्यकों में बांटना चाहते हैं, धर्म के आधार पर बजट का डिवाइडेशन किया जा रहा है, आरोप लगाया जा रहा है, क्या कहेंगे?
देखिए, मैं तो इतना ही कहना चाहूंगा कि जब जब कोई राजनीतिक पार्टी या व्यक्ति कमजोर होता है वो धर्म और जाति का सहारा लेता है। जब बीजेपी के पास आज 10 साल का किया हुआ काम बताने को कुछ नहीं है, तब ये धर्म और जाति माजे। पहले मछली खतरे में थी, फिर मंगलसूत्र खतरे में आया, फिर भैंस खतरे में आ गई, अब अडानी और अंबानी खतरे में आ गए, आज बजट को लिए। आखिर ये जनता को ये तो बताए कि आपने हमें 10 साल मैंडेट दिया, हम सत्ता में रहे, आपके लिए शिक्षा, स्वास्थ्य, एग्रीकल्चर, पर्यटन, परिवहन, सुरक्षा, आप काम किया हो कुछ जनता को बताने के लिए हो। आप बजट, बजट की बात करें तो ये, ये नहीं बता पाए कि जब 2014 में सरकार आई थी 55 लाख करोड़ का कर्ज था भारत पे, आज 205 करोड़ हो गया। जब कहते हैं कि जो जीडीपी है उसका 100% तक हमने कर्ज ले लिया, जबकि टेली, टेलीकॉम कंपनियां आज फायदे में चल रही हैं। आप ऑयल कंपनियां देख ली इक्यासी हजार करोड़ के बेनिफिट में, सरकारी बैंकों की कल रिपोर्ट है 1,41,000 करोड़ के बेनिफिट में। तो आखिर पैसा जा कहाँ रहा है? आपको बजट की इतनी चिंता क्यों हो रही है? आपने नोटबंदी लगाई, आपने जीएसटी लगा के भी लोगों से व्यापार पे लोगों के निवाड़ा छीन लिया, आपने खाने पीने की चीजों पे टैक्स ले जिस पे कभी भी आपातकाल में भी नहीं लगाया करता था। आखिर ले जा किधर रहे हो? एजुकेशन का सेक्टर दिन प्रतिदिन गिरता जा रहा है। आप देखिए केंद्रीय विद्यालय के अंदर 40 सीटें हुआ करती है क्लास में, इन्होंने 32 कर दी। और उसमें भी पॉलिसी लागू थी कि जो कॉर्पोरेट सेक्टर के कर्मचारी है, चाहे बैंकिंग हो, फाइनेंस हो या कोई भी टेलीकॉम हो या आपके मीडिया बंधु, जो ट्रांसफर होता था उनके बच्चों का भी स्कूल में ट्रांसफर हो, वो भी इन्होंने बंद कर दिया। आप Rajasthan में देख लीजिए, इंग्लिश मीडियम में स्कूल बंद करने जा रहे हैं। मेडिकल व्यवस्था का हाल देख लीजिए, चिरंजीवी योजना बंद कर दी, 2 दिन से एसएमएस के अंदर ऑक्सीजन जनरेटर खराब है, बाईपास सर्जरियां रुकी हुई है।
लोग किधर जा रहे हैं? सरकारी अस्पतालों की ओपीडी ढाई गुना बढ़ बढ़ गई। एसएमएस दिल्ली में जाइए, आपको यदि सीटी स्कैन एमआरआई तो छह महीने बाद नंबर आते हैं। और अग्निवीर लाके युवाओं के पीठ में इन्होंने छुरा घोंप दिया। तो आखिर ये क्या करना क्या चाहते हैं? कोई काम तो इनके पास बताने को नहीं है। नोटबंदी से जो हाल इन्होंने देश का किया तो आज बताने लायक नहीं है। कल आज से दो दिन पहले जितेंद्र सिंह एक युवा थे Rajasthan के, वो शहीद हो गए थे अग्निवीर में। एक बॉडी को उन्होंने दो सिपाहियों के साथ भेज दिया। कितना अपमान किया उस शहीद शहीद का, शहीद का दर्जा भी नहीं दे रहे हैं। आखिर कर क्या रहे हो आप लोग? सिर्फ और सिर्फ ये हम दो, हमारे तो दो गुजराती बेच रहे हैं, दो खरीद रहे हैं। आज जनता जो वोट कर रही है वो संविधान बचाने के लिए, लोकतंत्र बचाने के लिए, जल जंगल और जमीन बचाने के लिए। आखिर इनको अपने मित्रों से प्रेम है, प्रेम है। न तो किसान को बख्शते हैं, न मजदूर को बख्शते हैं, न महिलाओं से। एक रिपोर्ट कहती है, इनके मणिपुर के मुख्यमंत्री है बीरेन जी, वो कहते हैं कि 800 से ऊपर गांव मणिपुर में, मणिपुर में अवैध घुसपैठियों ने गांव बसा लिए। आखिर वो, वो सरकार तो इनकी है, करना चाहिए था इनको। इसने कुछ नहीं किया। ब्रह्मपुत्र का अपना कितना पानी आता था वो उन्होंने चाइना ने बांध बना के रोक लिया। पैंसठ पेट्रोलिंग पॉइंट है उन पर उन्होंने कब्जा जमा लिया। चारों तरफ से मालदीव है उनको इन्होंने कब्जे में लेने, श्रीलंका में वो काम कर रहे हैं। चारों तरफ से हिंदुस्तान को घेरे, चाइना को आंख लाल आंख कब दिखाओगे आप लोग? आप लोग करना कुछ चाहते नहीं हो। दूसरी बात इन्होंने देखी हांगकांग और सिंगापुर ने, सिंगापुर ने अपने जो मसाले एक्सपोर्ट होते थे उसको इन्होंने बंद कर दिया। अपनी क्वालिटी लेके आखिर दस साल में आपने किया क्या? पर ये करना कुछ नहीं चाहते। और जो सीएसआर फंड होता है जो पंद्रह हजार दो सौ चौबीस करोड़ था, उसमें से कंपनियों ने हिसाब पैंतीस सौ करोड़ का दिया है। बाकी आगे ईडी और सीबीआई उनकी जांच क्यों नहीं करती? बल्कि विधानसभा चुनाव में ईडी और सीबीआई विपक्ष के नेताओं पर छापे मार रही थी, अरेस्ट कर रही थी। एक भी आदमी का उदाहरण मैं Rajasthan का उदाहरण देता हूं। बजरी माफिया मेघराज सिंह के छापा पड़ता है और 22 अगस्त 2022 को मेघराज सिंह, राजेंद्र सिंह राठौड़ और केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ऑस्ट्रेलिया दौरे पे जाते हुए व्यापार के सिलसिले में, और मेघराज सिंह के तो छापा पड़ता है, राजेंद्र राठौड़ के छापा नहीं पड़ता। और मेघराज सिंह कब वॉशिंग मशीन से धुल के आए पता नहीं है। और इसके बाद राजेंद्र राठौड़ की 22 अगस्त 2022 की फेसबुक उठा ली, सारी फोटो उसने बाद में डिलीट कर दी। आखिर क्यों, किस चीज का डर था उनको? आरबीआई के मुताबिक जो विदेशी मुद्रा भंडार था जो 1.156 डॉलर घट गया है, पांच सौ उनसठ डॉलर रह गया, उसका जिक्र नहीं करेंगे। और पहले तो गृह मंत्रालय में आग लगी, उससे पहले सतपुड़ा भवन जो भोपाल की राजधानी विधानसभा चुनाव में उसमें लगी, अब इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के ऑफिस में आग लग गई। आखिर कौन सा डाटा आप जलाना चाह रहे हो? वो इनको करना कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ देश में ये गरीब और किसान और मजदूर की लाशों में राजनीति करके और पूंजीपति विचारधारा के साथ शासन करना चाहते हैं। और अब जो चुनाव है चार जून को रिजल्ट आएगा, इनकी तानाशाही खत्म हो रही है। चाहे हिटलर को देख लिए, नीरो को देख लिए, मुस्लिम, क्योंकि इनका आरएसएस मुस्लिम उनकी विचारधारा से देख के मुख्य ने इनको बताया था, जो मुख्य पत्रकार था उसने बताया कि आप इस तरह की विचारधारा करके आप अपनाइए, और वो आज उसी मुसोलिन की तरह खत्म हो रहे हैं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। अटल जी, जिस प्रकार से भीमराज जी ने कहा है कि मुद्दों से भटकाया जा रहा है, दस साल आपकी पार्टी ने राज कर लिया, बताने के लिए कुछ नहीं है, काम किया कुछ आपने है नहीं, और हिंदू मुस्लिम पर ले जाकर के चुनाव को टिका रहे हैं, जिस प्रकार से भीमराज जी ने आरोप लगाए, क्या कहेंगे?
देखो, आ, ऐसा है, कांग्रेस की जितने भी प्रवक्ता हैं और राष्ट्रीय नेता हैं वो सब एक फेक नैरेटिव, फेक वीडियो और फेक ये स्टोरीज बनाते हैं। काम धाम इन्होंने किए नहीं और देश की आप भी जानते हो गरीबी के नारे, किसान गरीब क्यों रह गया, गरीब गरीब क्यों रह गए, इतने सारे गरीब कैसे रह गए? आपने तो पैंसठ साल राज किया था ना। इशू क्या है कि 40 लाख, आप समझो 40 लाख करोड़ से ज्यादा हम लोगों की इकोनॉमी नहीं थी। हम हमेशा ग्यारहवें बारहवें ग्यारहवें बारहवें 2004 तक।
नहीं, लेकिन ये कह रहे हैं कि कर्ज में डुबा दिया देश को।
अब अब आप देखिए क्या कर्ज में, इनको पता ही नहीं कि कर्ज में कैसे डुबा दिया। आज कितना कर्ज हम लोगों ने लिया है अभी, और कितना हमारा विदेशी कर्ज है और कितना हमारा घरेलू कर्ज है। घरेलू कर्ज से संबंधित डेटा है क्या इनके पास? ये बता नहीं पाएंगे। मेरा दावा है कि घरेलू कर्ज कितना लिया और विदेशी कर्ज, जो ये टोटल कर्ज की बात करते हैं ना, उसकी हमने क्या किया उसको आप सुनो। 50 करोड़ जनधन खाते खुले, आपके यहाँ तो खाते ही नहीं खुले थे, सब काम कैश में ही, सब ट्रांजैक्शन किससे लिया किससे नहीं लिया कुछ नहीं पता। 11 करोड़ शौचालय, सोचो महिला के लिए कितना मुश्किल होता होगा शौचालय जैसी चीज को अब जाकर के देश ने जाना कि 11 करोड़ शौचालय दिए, 4 करोड़ पक्के घर, उसमें भी वंचितों को और महिलाओं को सबसे ज्यादा। 10 करोड़ उज्ज्वला योजना में अब तो 11 करोड़ हो गए, 1 करोड़ लखपति दीदी बनाने का काम किया, अब इसको 3 करोड़ और बढ़ाने का इस बार हमने कहा। मनरेगा में संरचना, मनरेगा में आपको भी पता है खूब अखबार मीडिया सब छापती थी कि गड्ढा खोदते हैं, भरते हैं और पैसे दे देते हैं, आप तो सब जानते ही हो। अब हमने कहा कि नहीं नहीं, इसको संरचना से जोड़ो, IT से इनेबल करो और आधार कार्ड से, कि ऐसे नहीं कोई भी पैसा उठा रहा है। उसमें हुआ क्या, उसमें आप स्कूल बनाओ, बावड़ी बनाओ, उसमें जो एक गांव को डेवलप करने के लिए पाठशाला बनाओ, ये सब करो। तो संरचना से, इंफ्रास्ट्रक्चर से जोड़ने की कोशिश की। आज IT के अंदर भारत पूरी दुनिया के अंदर सेकंड नंबर पे है। और IT की आप डेटा की आप याद करो क्या रुपए देते थे आप पर आप डेटा लेने के लिए, और आज उससे छह गुना रेट ज्यादा है, मतलब कम कर दी गई है बीजेपी सरकार ने। विश्व के सबसे ज्यादा नोड पॉइंट्स हैं डेटा के, हम सिक्स जी देने वाले हैं पूरे देश को।
आप ये बातें करते हैं कि भी स्टार्टअप में 300 स्टार्टअप थे और आज एक लाख स्टार्टअप हैं। ये इकोनॉमी चार, आप ये बताओ ट्रिलियन की कैसे हो गई? कहते थे ट्रिलियन की इकोनॉमी संभव ही नहीं है, आज चार ट्रिलियन की हो गई और तीसरे नंबर, हम पांचवें नंबर पे खड़े हैं, चौथे नंबर पे आने वाले, और आने वाले पांच सालों में हमारे प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं कि हम तीसरे नंबर की विश्व की सबसे बड़ी इकोनॉमी होंगे। तो जब तक सामूहिक लेन देन नहीं होगा तब तक कैसे हो जाएंगे? अगर केवल दो चार व्यापारियों से हो जाएंगे जैसा कि ये कहते हैं। अरे आप याद करो, लोकेश जी का जल गया था इनके ओएसडी का, आई जो ओएसडी थे अशोक गहलोत जी का, उसका जल उनका था जब सरकार जाने वाली थी, तो आप पूरा का पूरा वो जला के आ गए थे और पता नहीं करने देते। और ये कह रहे हैं कि भीमराज, ये भीमराज जी कह रहे हैं कि वो वहां गए थे और उन पे ये आरोप है और बजरी माफिया, और वो पकड़ा क्यों नहीं है आपने?
हम थोड़ी पकड़ते सरकार आपकी ईडी की बात कर रहा हूं मैं तो ईडी की बात कर रहा हूँ।
किसी ने रोका था क्या? अरे ईडी की क्यों आप, अरे आप ही पकड़ लेते, एसीबी वगैरह सब नहीं है।
नहीं नहीं हम क्या पकड़े? अरे नहीं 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 उसके बाद छापा ईडी ने मारा सर, ऐसे नहीं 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 गलत नहीं, छापा ईडी ने मारा, आरोप कांग्रेस में ला रहे हो, कैसी बड़ी बातें करते हो।
अगर गलत काम कोई कर रहा है, अरे कोई गलत काम कर रहा है तो आप पकड़ो ना उसको। फिर दूसरी बात, ईडी अपनी इनको मैंने बार बार डिबेट में कहा और सभी हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी से लेके सब कहते हैं, न्यायालय, ED, income income tax, election commission, ये सब स्वतंत्र एजेंसियां हैं और ये अपना काम कर रही हैं, लेकिन ये वहीं पर करेगी जहां पर चोर होंगे, भ्रष्टाचारी होंगे। भ्रष्टाचार बातों से नहीं जाएगा, करने से जाएगा, और वो किया जा रहा है। और अभी देखिए तीन सौ नवासी सीटों पे चार चरण के इलेक्शन खत्म हो चुके और भाजपा बहुत प्रचंड बहुमत से आने वाली है। देखते जाओ चार जून तक क्या होता है।
भीमराज जी, भ्रष्टाचार बातों से नहीं जाएगा, एक्शन करने से जाएगा।
भ्रष्टाचार का यदि कोई जन्य है और जनक है तो वो आरएसएस है, क्योंकि सावरकर ने पहला माफीनामा लिखे, ग्यारह रुपए की रिश्वत लेके भ्रष्टाचार को पैदा करने वाला सावरकर था, जिसको ये लोग मानते हैं। दूसरा मैं आता हूं नरेगा। आप ये नरेगा पे ज्ञान बांट रहे हैं, मैं पूछना चाहता हूं कि 10 करोड़ तिहत्तर लाख नरेगा मजदूरों को उन्होंने किस आधार पे निकाला, क्यों निकाला? वो गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोग थे। डाटा आपका ही था, आधार कार्ड सेंटर का, बैंक सेंटर का, नरेगा केंद्र सरकार की। और ये लोन की बात करें, कर्ज की बात करें, बिजनेस स्टैंडर्ड की रिपोर्ट के मुताबिक अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का जो कर्ज है वो जीडीपी के सौ परसेंट के बराबर हो गया। आप रिपोर्ट पढ़ के आइएगा। दूसरा, ये IT sector की बात करते हैं, मैं बताना चाहता हूं देश में एचसीएल को छोड़ के दो हजार तेईस चौबीस में सभी IT कंपनियों ने करीबन सत्तर हजार के करीब कंपनी कर्मचारी हटाए हैं, यदि ये पढ़ क्या थे। और पिछले चार साल में 2.1 करोड़ जॉब घट गए हैं और सैंतालीस पैंतालीस करोड़ लोगों ने तो जॉब तलाशना ही छोड़ दिया। आप पता नहीं कौन सी जो इकोनॉमी या कौन सा बेरोजगारी का डाटा पढ़ के आते हैं। और आप टेलीकॉम की बात कर रहे थे तो आप कह रहे थे हम सिक्स जी लाएंगे, फाइव जी लाएंगे। एयरटेल का काम हुआवे जैसी जासूसी कंपनी को किसने दिया, जो पूरी दुनिया में जासूसी के लिए बदनाम है। एरिक्सन जैसी कंपनियां हिंदुस्तान में उनको नहीं दिया, पर हुआवे को दिया गया। बीएसएनएल अपने आप में सक्षम कंपनी थी जिसके पास सब कुछ स्ट्रक्चर था, टीम थी, लैंड थी, टावर थे, कर्मचारी थे, उसका काम भी इन्होंने जेटी चाइनीज कंपनी को दिया। वोडाफोन और आइडिया का, एक मिनट सुनिए आप, एक सेकंड सर,
मैं पूछना चाहता हूँ इनसे, 2004 में, एक मिनट, 2004 में बीएसएनएल का घाटा कितना था आप बताओ ना, कितना घाटा था?
आप अरे मैं बता रहा हूं पूरी रिपोर्ट, एक मिनट रुकिए, आप बीच में मत बोलिए, एक मिनट सुन तो लीजिए यार, एक मिनट सुन लिए, अरे सुन तो लीजिए।
रिपोर्ट आप दो, आपकी सरकार थी ना, तो घाटा कितना था 2014 में? बीएसएनएल तो बिकने के कगार पे थी, बंद होने के।
तो आपने तो आपने तो उसके एक सेकंड, एक सेकंड,
आपके पास, सरकार के पास पैसा तक नहीं था बीएसएनएल को देने के लिए। आप क्या, मैं बताऊं एक एक जब चिट्ठा खोलूंगा तो
अब आप हो गए ना, आप बोल दो, आप बोलो,
ठीक है अटल जी, अभी आप
फिर आपको
एक मैं बताऊं, वो वोडाफोन और आइडिया काम जेटी कंपनी को दिया गया।
आप जवाब दे देना एक बार, एक बार भीमराज जी को अपनी बात रख लेने दो। भीमराज जी,
जब चाइनीज कंपनियों को काम देगा तो रक्षा मंत्रालय ने सवाल उठाया कि आप इस तरह फाइव जी का काम दोगे तो जो आज साइबर अटैक हो रहे हैं, और पिछले मैं आपको पांच साल का डाटा बताऊं तो अपने 2023 के अंदर चौसठ परसेंट कंपनियों पे रैनसमवेयर हमले होते हैं। उन हमलों में क्या करता है कि वो पूरा सिस्टम हैक कर लेते हैं और रिश्वत मांगते हैं, बोले आप पैसे डालिए खाते में और तब हम, हम आपको वापस देंगे। आप डाटा पढ़ के आइए, आज के अखबार की खबर है, मैं नहीं कह रहा, आज के अखबार की खबर है, पर वो इनको पता नहीं है ये क्यों हो रहा है। सिर्फ इसी कारण हो रहा है कि अपने जो सा-, अपना सारा डाटा विदेशी कंपनियों के हाथ में चला गया। वो कभी बॉम्बे की लाइट बंद करते हैं, कभी एस एम एस का डा-, डाटा लीक करते हैं, कभी आधार कार्ड का करते हैं, कभी एयर इंडिया करते हैं, कभी एस, एस बी आई का करते हैं, कभी कोविड ऐप का डाटा लीक करते हैं। उन पे आप कभी नहीं बोलोगे। जब आपको यही पता नहीं है कि कर्ज आपने सोलह लाख पूंजीपतियों का माफ किया और रातों रात किया, कौन से पूंजीपति आए थे जो जंतर मंतर बैठे हमारा कर्जा माफ करो? किसान आते हैं तो आप तो गोलियों से भून रहे हो, आप लोग भूल गए क्या? किरोड़ी मीणा कह रहे हैं कि गुजर आंदोलन में सत्तर गुजर मारे गए थे, तिहत्तर, उनका बंसल आयोग की रिपोर्ट सार्वजनिक करो ना, आपकी सरकार है, क्यों नहीं कर रहे आप लोग? पर आप नहीं करोगे क्योंकि आपका काला चिट्ठा खुल जाएगा। आप ये भी नहीं बताओगे क्या सर्द मराठे संजय मरीवाला कौन थे, आप ये नहीं बताओगे कि वो दो स्पेनिश नागरिक कौन थे जो नोटबंदी वाले दिन मोदी से मिलके, आप ये भी नहीं बताओगे कि जेएम जोशी कौन था जो दाऊद इब्राहिम का पार्टनर था और जिसने फॉर्च्यूनर ओम बिरला को दी थी।
ठीक है, ठीक है, ठीक है भीमराज जी, ठीक है,
क्योंकि विदेशी आतंकियों से हाथ मिलाते हैं और यह ज्ञान बांटते हैं, और विदेशी जो गाय गायों का कत्ल खाना उनसे आप चंदा लेते हो, पाकिस्तानी कंपनियों से आप चंदा लेते हो। हमने तो नहीं लिया इलेक्ट्रल बॉन्ड का, जनता के सामने सच बताना चाहिए था, वो तो सुप्रीम कोर्ट ने किया।
ठीक है भीमराज जी,
और शासित मुख्यमंत्रियों को आप जेल में डालने का काम करते हो क्योंकि, और आप कह रहे हो ना ईडी, तो मैं तो पूछना चाहता हूं कि ईडी जब प्रफुल्ल पटेल अजीत पवार को वॉशिंग मशीन में धुल जाते वो तो साफ हो जाते हैं।
ठीक है,
क्या बीजेपी के सब नेता सब सा-, पाक साफ है क्या सारे के सारे धुले हुए? क्योंकि जो वॉशिंग मशीन में धुल जाएंगे वो तो साफ हो जाएंगे और बाकी सब भ्रष्टाचारी।
ठीक है। क्या कहेंगे, लगातार आरोप लगाए जा रहे हैं। भीमराज जी ने कहा कि कर्ज बढ़ा दिया गया है, योजनाएं बंद कर दी हैं, चिरंजीवी योजना बंद कर दी, अंग्रेजी माध्यम की स्कूलें बंद की जा रही है, अग्निवीर से युवाओं के साथ छलावा किया गया है, स्टार्टअप के नाम पर धोखा किया गया है, क्या कहेंगे?
देखो, पहली चीज तो ये कहते हैं कि ये बहुत बार बोलते हैं ये अग्निवीर अग्निवीर की अग्निवीर गलत योजना है। क्या गलत है उसमें? मैं आपसे पूछता हूँ, अभी तो पूरा आप क्षेत्र को देखिए, पूरे आप आसपास ही भारत की विश्व की दृष्टि से देखिए,
इसके लिए जो शहीद जितेंद्र सिंह उसके परिवार से जाके पूछिए कि अग्निवीर क्या है।
फिर वही बात, तो यही तो ये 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 क्या करते हैं कि पूरे अनाज के ढेर में से एक गेहूं निकालते हैं और उसमें कहते हैं ये गुण है।
यदि आप ये गलतफहमी आपकी दूर हो जाएगी, क्योंकि वो जिसकी माँ का लाल गया उससे पूछिए, आपकी तरह वो मुखबिर नहीं गई फौज से गोलियों से बूंदा जाए।
अरे तो बाकी बाकी फिर वही बात, यही तो ये बहुत चालाकी से नैरेटिव सेट करने की कोशिश करते हैं।
तब आप कैसी बातें करते हो? क्या क्या एक गेहूं का दाना निकाल लिया, जिस माँ का लाल गया
तो सुनो तो सही, एक पॉलिसी तो
भीमराज जी,
उससे पूछो ना।
एक देश चला
भीमराज जी एक बार जवाब ले लो, फिर आप अपनी बात रख
देश
जाएगा तो,
देना।
कैसे नहीं चला जाएगा?
तो फिर देश कैसे जाएगा?
एक जवान गया है और जिसने अपनी कुर्बानी दी है, जो इसके लिए शहीद हुआ उसे पूछिए।
देश की सुरक्षा भारतीय जनता पार्टी उसके लिए किसी के साथ नहीं।
आप मुखबिरी वाला काम फिर चालू करना चाहते हो, वो नहीं होने देंगे।
आप तो वो है, वो हो, आपको ध्यान है पुलवामा अटैक के बाद में जब भारत ने एयर स्ट्राइक की थी तो इन लोगों के राहुल गांधी से लेकर सबने संशय संशय मांगा था कि भाई आप उसकी वीडियो रील करो।
मुखबिरी वाला काम फिर चालू करना चाहते हो, आपको ध्यान है? तो एयर स्ट्राइक की थी तो पुलवामा हमले का काला सच जनता को बताइए। और देवेंद्र सिंह डीएसपी को क्यों छोड़ा गया और 300 किलो आरडीएक्स कहां गया वो बताइए ना।
आ, ये झूठ झूठ तरी, झूठ तरीके से, अब यही
आप झूठे कहां हैं? 300 किलो आरडीएक्स बताइए ना।
देखिए एक एक
अब ईडी सब जगह चली जाएगी,
तो कि ये मैं यही
करके अपनी बात रखिए,
एनआईए सब जगह चली
तो बोल रहा
एक एक करके
जाएगी।
हूं
मैं
अपनी बात रखिए,
कि बालाकोट
आपको कह रहा हूं,
एक एक करके।
एयर स्ट्राइक के अंदर भारत, जो भारत बालाकोट एयर स्ट्राइक करके जो भारत के लाल जो सैनिक आए, जिसको पूरा भारत जश्न मना रहा था, लेकिन ये कांग्रेसी पूरे के पूरे गद्दारी कर रखे थे और इन लोगों ने इस देश राष्ट्रभक्ति के
तो 300 किलो आरडीएक्स आपने किया था, कौन सी बालाकोट एक्सरसाइज थी? आप देश को बताइए कि 300 किलो आरडीएक्स
देखिए
राष्ट्रभक्ति के नाम पर मखौल उड़ाया और जवानों का मखौल उड़ा करके और बोला कि एयर स्ट्राइक ही फर्जी है।
कहां गया? क्या 40 जवानों का नरेंद्र मोदी सरकार जिम्मेवारी लेती है? आप बताइए। और उनको आप बताइए, शहीद जितेंद्र सिंह को शहीद का दर्जा दीजिए।
इतने इतने गलत नैरेटिव, इतने गलत नैरेटिव चला कर करते हैं ये।
आप अंग्रेजों वाली मुखबिरी फिर मत चालू कीजिए,
ये इन्होंने कुछ
एक
ये
नहीं किया,
एक करके अपनी बात रखिए, दोनों
चालू नहीं होने देंगे, क्योंकि
इन्होंने कुछ नहीं किया, न जवानों
दोनों एक साथ बोलेंगे,
अग्निवीर से जवानों के
के लिए न किसानों
दोनों एक साथ बोलेंगे।
साथ यदि खिलवाड़ करना चाहती है तो मोदी
के लिए। ये केवल केवल
भीमराज अटल जी,
सरकार करना चाहती है, किसानों
सहानुभूति प्राप्त करना चाहते हैं
भीमराज जी,
के साथ करना चाहती है तो मोदी सरकार करना
और झूठ फरेब
अटल
चाहती है,
और ये सब
जी, भीमराज जी,
मजदूरों के साथ करना चाहती है नरेंद्र मोदी सरकार करना चाहती
नैरेटिव सेट करना चाहते हैं, वो हम
भीमराज जी, अटल
है।
होने नहीं देंगे।
जी, दोनों एक साथ बोलेंगे, दोनों एक साथ बोलेंगे।
गलत नहीं होने देंगे, कभी नहीं होने देंगे। ये देश के जवानों के साथ खिलवाड़ है और
हाँ,
ठीक है,
गद्दारी वाला काम कर रहे हैं, ये मोदी सरकार कर रही है और भाजपा कर रही है।
ठीक है, ठीक है,
और पहले गद्दारी की थी और आज भी गद्दारी कर रहे हैं। आप
मतलब ये
ये
बताइए चालीस जवानों का
आप
ठीक है,
हत्यारा कौन है?
बताओ, आप बताओ,
ठीक है, अपनी अपनी बात रखिए। ये टीवी चैनल का मंच है, ये कोई चुनावी मंच नहीं है। यहां पर अपनी अपनी बात रखिए, यहां कोई अपने को डिबेट, कोई
तो किस जवानों का अपमान कैसे कर सकती है बीजेपी?
देखो कितने
आप बताइए।
अपमान
आप
तो एयर स्ट्राइक,
बात
चालीस जवानों का हत्यारा, मैं पूछना चाहता हूं कि चालीस जवानों का हत्यारा कौन है?
एयर स्ट्राइक का आपने नहीं मांगा था कि एयर स्ट्राइक फर्जी है, ये आपके राहुल गांधी ने नहीं
आप देवेंद्र सिंह,
आपके पास,
कहा था?
आप देवेंद्र सिंह डीएसपी को क्यों छोड़ा गया?
आप, आपके राहुल गांधी ने कहा या नहीं?
300 किलो आरडीएक्स लेके कौन आया था? 300 किलो आरडीएक्स
ठीक है, ठीक
क्या
लेके कौन आया था?
है, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
फालतू ही फिर नैरेटिव गलत सेट कर रहे हो आप?
देवेंद्र सिंह नैरेटिव नहीं है।
भीमराज जी,
और आप कह रहे हैं कि एक
गलत हो आप, आप हर
भीमराज जी देखिए,
दाना निकल जाए, शहीदों का अपमान कर रहे हो
जगह गलत हो।
ठीक है,
किसान गरीब क्यों रह गए?
आपने, शहीदों का अपमान किया, बोलो कि गेहूं के ढेर में से एक दाना निकल
आपके जमाने में किसानों को एमएसपी देते ना आप।
अटल जी, अट, अटल जी,
जाए, क्यों निकल जाएगा? जिस घर का लाल गया उस घर में जाके पूछिए।
ये गलत तरीके से ये किसानों को
अटल जी, भीमराज जी,
आप शहीद जितेंद्र सिंह से पूछिए।
बरगलाते, ये जवानों को बरगलाते,
भीमराज जी, अटल जी,
और देश के जवानों के साथ गद्दारी
ये मासूम लोगों को।
ठीक है,
बीजेपी।
ने की, यह मुखबिरी करने वाले लोग
बरकराते हैं। सबसे ज्यादा
मुद्दे से
आज अडानी अंबानी के गुलाम लोग हैं।
गरीबी देश में क्यों? पैंसठ साल राज किया, क्यों नहीं
भीमराज जी,
इनकी गुलामी आज पता
किया इन्होंने?
भीमराज
चल रही है कि इनकी
क्यों
जी, अटल जी,
मानसिकता क्या है।
नहीं भारत तरक्की कर पाया?
ये चाहते कोई
मेरे को म्यूट
क्यों नहीं
तरक्की तरक्की कर रहे
कराना
शौचालय बने?
हैं अडानी
पड़ेगा आपको,
क्यों नहीं घर बने?
और अंबानी,
आपको म्यूट कराना
क्यों नहीं
और इसके अलावा
पड़ेगा,
बिजली मिली? क्यों नहीं पानी मिली?
कोई तरक्की नहीं कर रहा।
आप दोनों को म्यूट कराना पड़ेगा मुझे मजबूरन।
यदि तरक्की करते तो
मुद्दे से मत भटकिए ना, सबूत आपके पास में है, आरोप प्रत्यारोप में चले जाएंगे, ये समय पूरा निकल जाएगा। मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूं, लोकसभा चुनाव के रण में पाकिस्तान की POK की एंट्री हो गई है, पाकिस्तान को चूड़ियां पहनाने की बात की जा रही है, POK को हथियाने की बात की जा रही है, यहां पर धर्म के आधार पर बजट को बांटने की बात की जा रही है। सिर्फ यहां पर अपनी बात को सीमित रखिए, उसके अलावा आप मत इधर उधर मत जाइए, क्योंकि जी।
देखिए आशीष जी, POK भारत का है। आप ये देख लीजिए कि POK भारत का ही है और भारत इसको लेकर रहेगा, ये बिल्कुल तय बात है। ये हमारे माननीय अमित शाह जी ने लोकसभा में भी कहा था और हम इसको पूरी दृढ़ता से कहते हैं कि कश्मीरी हमारे भाई बहन हैं और हम कश्मीर में जिस तरीके से पाकिस्तानियों का अत्याचार है POK के अंदर, वो हम चलने नहीं देंगे। और आप देख ही रहे हो कि वहां भुखमरी के हालात हैं, क्या हालात हैं। वो एक दिन वैसे भी वहीं पर इस तरह का रेफरेंडम आएगा कि वो खुद जुड़ जाएंगे भारत के साथ।
लेकिन अटल जी, यहां पर जो जवाब अगर आप दे रहे हैं, लेकिन सत्ता पक्ष घिरता हुआ नजर आ रहा है। आसपास के देशों की अगर बात करें तो पड़ोसी देशों के द्वारा अतिक्रमण करने की बात लगातार विपक्ष कहता आ रहा है। विपक्ष कह रहा है कि चाइना ने भारत पर अतिक्रमण कर लिया है, भारत की जमीन को हथिया लिया है, और अपन POK की बात कर रहे हैं।
अच्छा, अरुणाचल की बीस हजार किलोमीटर की जमीन किसने, किसके टाइम पर क्या, क्या मतलब गई थी और क्या क्या कहा था? लद्दाख जब तिब्बत को ले चाइना हड़प रहा था तो इन्होंने क्या कहा था? अरुणाचल के लिए कहा कि उजड़ी जमीन थी, हमारे किसी काम की नहीं। ये तो इनके नेहरू जी के शब्द हैं। ये ये क्या जवानों को फिर वो फिर बीच में बोलने लग जाएंगे और फिर दोबारा से डिबेट को खराब करेंगे।
आज ये नेहरू जी पे आ गए, कल दस साल का नहीं बताएंगे कि हमने क्या किया। चाइना के झूलो झूलो किसने, चाइना प्रधानमंत्री को झूला किसने झुलाया था?
ये चालाकी है इनकी कि ये नैरेटिव है कि ये हर चीज को गलत तरीके से बोलते हैं।
नैरेटिव कुछ नहीं है। अरे पैंसठ पेट्रोलिंग पॉइंट तो आपने दिए, गलवान घाटी में जवानों को किसने मरवाया और चाइना से व्यापार कौन करवा रहे?
क्यों आप ये बताओ जवानों जवानों को क्यों हिंदी चीनी भाई भाई, हिंदी चीनी भाई भाई करके हमारी सेनाओं को उस वक्त तक हथियार तक मुहैया नहीं कराए।
बैंक ऑफ चाइना को लाइसेंस आपने दिया है और चाइना का इंपोर्ट आपने बढ़वाया है। चार परसेंट था जिसको बाईस परसेंट आपने करवा दिया और चाइना प्रधानमंत्री को झूला झुलवाया और चाइना में जाके हमला करता है और चाइना POK के अंदर शक्सगाम घाटी में सड़कें बना रहे हैं।
हमारे सैनिक तो बहुत अच्छे लड़े थे, सब जानते हैं, लेकिन हथियार ही नहीं था। ये लोग इस तरीके की इन्होंने जवानों के साथ, किसानों के साथ,
ये कह रहे थे हम लाल आंख
चलिए
सबके साथ गद्दारी की।
दिखाएंगे, अरे कौन सी लाल आंख दिखाओगे? आप तो झूले जलवा रहे थे उनके अंदर।
इसी कारण से भारत का ये हश्र था चीन के अंदर उन्नीस सौ बासठ में।
और चाइना चाइनीज कंपनियों को टेलीकॉम का सारा काम इन्होंने दे दिया और चाइना के एक तरह अंग्रेजों की गुलामी
चलिए,
चाइना चाइना करते हैं।
की, आज ये चाइना की गुलामी कर रहे हैं और कुछ नहीं है।
आज हम गलवान में उन्नीस सौ सठ आप देखो ना, लड़े ना सैनिक, उनको शहीद शहीद कर, अरे शहीद को सही में
और ये जवानों का अपमान कर रहे हैं, क्या गेहूं के ढेर में से एक दाना निकल जाएगा? शहीद के घर जाके पता कीजिए क्या वो इनका हीरा गया गेहूं का दाना था।
ठीक है,
शहीदों का अपमान बीजेपी ने किया और बीजेपी ने कहा कि अग्निवीर आएगी और
उसको शहीद का अपमान नहीं, उनकी वास्तव में हेल्प करो।
ठीक ठीक
चार साल के बाद
शहीद होने
है
कैलाश विजयवर्गीय ने कहा था हम उनको गार्ड रख लेंगे।
से पहले एक का बदला दस से लो।
ये गार्ड अपनाना बनाना चाहते हैं। देश का जवान कभी बीजेपी का गार्ड नहीं बनेगा और इनको उखाड़ फेंकेगा।
भीमराज जी, भीमराज जी, अटल।
और आपको बता रहा हूं, आज ये कहना चाहता हूं कि चार जून को देखना बीजेपी वाले
जी
क्या देखोगे
ढूँढने से नहीं मिलेंगे।
बिल्कुल,
चार जून को?
चार जून को देख लेना और किसान और मजदूर आपका
चार जून पर, चार जून पर,
देखो चार जून की भी आशीष जी एक बड़ी अच्छी सी तस्वीर देता हूं आपको,
तख्ता पलट कर देंगे, आपका ढूँढने से नहीं मिलोगे। अब मैं आपको क्लियर कर देना
चार, बिल्कुल
ये बोलने दे तो।
चाहता हूं कि नॉर्थ इंडिया से साफ हो रहे हैं और किसान।
चलिए मैं दोनों को दोनों को दोनों को एक एक मिनट का समय देता हूं। क्लोजिंग स्पीच के लिए मैं आपको दोनों को एक एक मिनट का समय दे रहा हूं। जो भी बात आपको रखनी है वो रख सकते हैं। मुझे जवाब चाहिए, पंद्रह प्रतिशत अल्पसंख्यकों को बजट बांटना चाहती है विपक्ष, ये मोदी ने आरोप लगाया है जनसभा में। अमित शाह ने कहा है POK भारत का हिस्सा है, भारत लेकर के रहेगा। इस पर क्या कहना है भीमराज जी आपका? एक मिनट में अपनी बात रखें और एक मिनट में अटल जी आप अपनी बात रखें।
मैं ये कहना चाहता हूं कि बीजेपी पास मैंने पहले भी कहा, कांग्रेस अब भी कह रही है कि दस साल का किया हुआ नहीं होगा तो वो जाति, धर्म, रंग, भेद, नस्ल इसके अंदर देश को बांटना चाहते हैं। और कांग्रेस ये चाहती है कि किसान, मजदूर, पीड़ित, दलित, आदिवासी सबको समान अधिकार मिले, शिक्षा मिले, स्वास्थ्य मिले, सुरक्षा मिले। और बीजेपी सिर्फ बंटवारे की राजनीति करना चाहती है। इन्होंने पहले भी किया था और आज भी वही काम बीजेपी कर रही है। इनके पास बताने को मूलभूत एक भी मुद्दा हो तो ये जनता को बता दे कि हमने ये जनता के लिए किया है, शिक्षा के लिए, स्वास्थ्य के लिए, रोजगार के लिए, सुरक्षा के लिए, महिलाओं के लिए, मणिपुर के लिए, किसके लिए किया है? कोई एक काम बताए, कुछ नहीं है, सिर्फ बंटवारे की। हम दो हमारे दो, दो गुजराती खरीद रहे हैं, दो बेच रहे हैं, और कुछ नहीं है।
ठीक है अटल जी
देखो, जो प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं कि 15% ये अल्पसंख्यकों के लिए बजट देना चाहते हैं, तो ये पक्की सी बात है।
एक मिनट में।
उनका बिल्कुल राहुल गांधी जी उसी दिशा में आगे बढ़ रहे हैं और देश को भी अल्पसंख्यक को ये हर बात में, हर मुद्दे में जो बहुसंख्यक है उनके साथ तुष्टिकरण के लिए ये आगे बढ़ते ही हैं। जहां तक POK का सवाल है तो हम POK लेंगे और गरीब और युवा और किसान और जवान इन और वंचित, इनको कांग्रेस ने वंचित ही रखा है। ये भारतीय जनता पार्टी है जो उनको आगे लाएगी।
बीजेपी के नेता अपनी बेटियां तो मुसलमानों को दे देते हैं, पर आज उनको बजट याद आ जाता है कि बेटी देते हो ना तब आपको मुसलमान नहीं दिखता, क्योंकि बेटियों को रिश्ते।
ये गलत तरीके से बात कर रहे हैं, इनको ये सब बातें है ना इस तरीके से, मैं यही बोल रहा हूं कि ये गलत तरीके से नैरेटिव सेट करते हैं, इनका भारतीय संस्कृति में कोई विश्वास नहीं है और ये तुष्टिकरण करते रहेंगे, करते रहेंगे, करते रहेंगे।
आप, आप प्रवीण तोगड़िया ले लीजिए, लाल कृष्ण आडवाणी ले लीजिए, सुब्रमण्यम स्वामी ले लीजिए, मुरली मनोहर जोशी ले, इन्होंने अपनी बेटियां दे दी, उनको घर जवाई बना लिया, जब तो उनको मुसलमान देते, मुसलमान नहीं
ठीक है
किसी हालत में भी
दिखे, आज मुसलमान इनको दिख रहे हैं।
ठीक है
भारतीय जनता पार्टी
इसलिए
ठीक है, समय की
इस तरीके
कह रहा हूं कि
सीमा है,
से नहीं होने
दोगलापन
समय की सीमा आपको
देगी, नहीं होने
देश के अंदर नहीं चलेगा और आपको
रोकना चाहूंगा, समय
देगी, नहीं होने
उखाड़
की सीमा
देगी।
फेंकेंगे।
है। आप दोनों पधारे, अपनी अपनी बात आप दोनों ने रखी है Aaj Ka Agenda में, आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद। Aaj Ka Agenda में फिलहाल के लिए बस इतना ही। कल किसी और मुद्दे के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।